Let's try to see together कि कैसे कॉल्ब के मॉडल है जो फोर स्टेजेस का लर्निंग साइकिल का, उसमें लर्निंग के प्रोसीजर को एक्सप्लेन कैसे किया गया है। Actually how it has been explained कि लर्निंग का तमाम तर साइकिल किस तरह से वकू पजीर होता है। Let's just try to see it with more little more details. Kolb के मुताबिक जो भी लर्निंग है वो कॉम्बिनेशन होती है how we approach a task, या तो हम ये देखने की कोशिश करते हैं कि एक टास्क को हमने अप्रोच किस तरह से करना है, and then how we respond to and assimilate the experience, कि हम एक टास्क की तरफ पहले अप्रोच कैसे करते हैं, फिर हम उसको रिस्पॉन्ड कैसे करते हैं और उसकी प्रोसेसिंग कैसे स्टार्ट होती है हमारे माइंड में, और हम उस एक्सपीरियंस को फील कैसे करते हैं, उसको मॉडिफाई कैसे करते हैं। ये सारा का सारा जो दो स्टेप्स हैं, इस सारे इन दो स्टेप्स के गिर्द लर्निंग का प्रोसीजर या साइकिल तमाम तर एक कंप्लीट साइकिल वकू पजीर होता है, उसको मुकम्मल होता है। जब हम किसी भी टास्क की तरफ अप्रोच कर रहे होते हैं तो हम एक्चुअली क्या कर रहे होते हैं? अगर हमें कोई भी काम करने को मिलता है तो हम उस वक्त क्या करते हैं? कोई भी काम अगर आप अपने जहन में जाएं कि आपको कुछ टास्क दिया जाता है तो what do you do actually, कि सबसे आप या तो उसको करेंगे, एक्चुअली आप उसको डूइंग में इन्वॉल्व होंगे, या फिर आप किसी और को करते हुए ऑब्जर्व कर रहे होंगे। तो either you will be watching और you will be doing. तो किसी भी टास्क की तरफ अप्रोच करने में ये दो जो काम हैं, watching and doing and watching, these are pretty important. और जब हम रिस्पॉन्ड करते हैं किसी भी एक्सपीरियंस पर, किसी के एक्सपीरियंस पे जो हमारा हो सकता है या किसी और का हो सकता है, उस पे जब हम रिस्पॉन्स करते हैं तो उस वक्त भी हमारा जो एक नेचुरल फिनोमेना ऑफ रिएक्शंस है वो किस चीज़ पर मबनी है? फीलिंग्स पे। या तो हमारे दिल में उसके बारे में, हमारे जहन में, दिमाग में, हमारी तबीयत में एक ख़ास तरह की सोच, एक फीलिंग नमूदार होगी जो अच्छी बुरी खुशी या तकलीफ़ या जिस भी तरह का वो फीलिंग हो सकती है वो हमारे जहन में आती है। या फिर हम उसके बारे में सोचना शुरू करते हैं, रिफ्लेक्शन में मुब्तला होते हैं, थिंकिंग में मुब्तला होते हैं, डीपर थिंकिंग में जाते हैं कि ये सब कुछ जो हो रहा है, ये या ये एक्सपीरियंस या ये वाक़या जो हुआ, इसके पस मंज़र में या इसकी एक्चुअल जो कॉन्टेक्स्ट है उसमें क्या और बातें हैं। तो we are in the process of thinking. So again जो लर्निंग के प्रोसीजर हैं आइदर डूइंग पर हैं, वॉचिंग पे हैं, या फिर थिंकिंग और फीलिंग कर के गिर्द वो घूमते हैं। कॉल्ब के साइकिल में तमाम जो स्टेजेस दी गई हैं उनमें से हर स्टेज की एक ख़ास खसूसियत हमारे जहन में है कि जो एक हर स्टेज है, जैसे फॉर एग्जांपल जो एक्टिव एक्सपेरिमेंटेशन है उसमें आप तमाम वक्त में डूइंग वाला, हैंड्स ऑन वाली एक्टिविटी में आप मसरूफ़ होते हैं। तो एक हर जो चारों स्टेजेस की एक ख़ास करेक्टरिस्टिक्स है या ख़ास उसकी एक लॉजिस्टिक्स हैं, ख़ास उसका एक एक एक्शन है जो उस वक्त उसमें हो रहा होता है, जो कि इन्हीं चार करेक्टरिस्टिक्स या एक्टिविटीज़ पर बेस करता है, वॉचिंग पर या डूइंग पर, थिंकिंग पर या फीलिंग पर।
और कॉल्ब के मुताबिक इनके कॉम्बिनेशन में आपकी लर्निंग होगी। For example, a person with a dominant learning style of doing rather than watching the task can be there. हो सकता है कुछ बच्चे ऐसे हों जो सिर्फ डोमिनेंटली एक्टिविटी में, एक्सपेरिमेंटेशन में, हैंड्स ऑन करने में ज़्यादा वो एक्टिवली इन्वॉल्व हों। हो सकता है कुछ लोग ऐसे हों जो पहले किसी भी काम करने से पहले उसके मतलब बहुत सोच विचार, बहुत से लोगों की ओपिनियन लेना, ऐसे लोग जो पहले उसको यूज़ कर चुके हैं, तजर्बे से गुजर चुके हैं, उनकी ओपिनियन लेना लाजमी समझें और मुफीद समझें। कुछ ऐसे लोग भी हो सकते हैं जो कि अपनी फीलिंग्स पर, गट फीलिंग, इंट्यूशन पे भरोसा करके एक्शन की तरफ चल पड़ें। कुछ ऐसे लोग भी हो सकते हैं जो कि कई देर तक सिर्फ थिंकिंग ही के प्रोसीजर में मुब्तला रहें। और जब भी आप एक तरह के एक्शन कर रहे हो, तमाम तर जो नज़रिया है उसका लुब्बे लबाब ये है कि आप एक तरह के एक्शन में भी दो तीन कॉम्बिनेशंस के साथ, दो कॉम्बिनेशंस के साथ आप चल सकते हैं और एक्शन ले सकते हैं। और जब वो लर्निंग का प्रोसीजर स्टार्ट होता है तो गोया दो कॉम्बिनेशंस को जब आपने मिला लिया तो आप एक, एक अकोमोडेटिंग की स्टेज पे आ गए। आप अकोमोडेट कर रहे हैं उस पीस ऑफ इंफॉर्मेशन को, उस एक्शन को, डूइंग से, थिंकिंग से, रिफ्लेक्शन से। So this stage is called accommodating in the vocabulary or terminology used by Kolb.